Depression को Nawazuddin Siddiqui ने बताया शहरी, कहा अमीरी संग आती है ये बीमारी, पापा को बताया तो पड़ेंगे थप्पड़। हेलो एंड welcome, मैं हूं दामिनी और आप देख रहे हैं first India filmy. Bollywood actor Nawazuddin Siddiqui इन दिनों अपनी अपकमिंग मूवी जोगीरा सारा रा के प्रमोशन में बिजी हैं, लेकिन इस समय जो सोशल मीडिया पर सुर्खियों में बना है वो एक्टर की मूवी से भी ज़्यादा उनका स्टेटमेंट है। दरअसल एक्टर ने Depression को लेकर कह दी है ऐसी बात कि सोशल मीडिया पर ये खबरों में बनी हुई है। तो आइए आपको बताते हैं कि आखिर एक्टर ने ऐसा क्या कुछ कहा। दरअसल एक इंटरव्यू के दौरान नवाज ने Depression के बारे में बात करते हुए कहा कि शहर में हर आदमी अपने छोटे इमोशंस को भी बहुत ज़्यादा ग्लोरीफाई करता है। Depression तो शहरी कॉन्सेप्ट है क्योंकि गांव के लोग कभी इसका सामना ही नहीं करते। ऐसे में अगर वह अपने पिता को ये बता दें कि वह डिप्रेस्ड हैं तो वो उन्हें थप्पड़ मार देंगे। लेकिन जब मैं शहर आया तब मैंने एंजाइटी, Depression, बाइपोलर के बारे में जाना। बता दें कि इससे पहले नवाज उस समय सुर्खियों में आए थे जब उन्होंने हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान सलमान शाहरुख खान संग फिल्म बनाने पर बातचीत की थी और इंटरव्यू के दौरान यह बताया था कि आखिर सलमान शाहरुख के अलावा वो किसी बड़े स्टार के साथ फिल्म में क्यों नजर नहीं आए। इस पर एक्टर ने कहा था कि वो लीड रोल करना ही पसंद करते हैं, भले ही फिल्म में उन्हें अपना पैसा लगाना क्यों ना पड़ जाए, लेकिन अगर कोई बड़ी फिल्म और अच्छी फिल्म ऑफर होती है तो वो इनके साथ ज़रूर काम करना चाहेंगे। बात करें अगर नवाज के प्रोफेशनल लाइफ की तो एक्टर की फिल्म जोगीरा सारारा की रिलीज डेट बढ़ाकर 26 मई कर दी गई है। ये फिल्म पहले 12 मई को रिलीज होने वाली थी। इसी मूवी के प्रमोशन के दौरान एक्टर ने एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने अपने Depression का जिक्र किया। वेल, नवाज के इस Depression वाले स्टेटमेंट पर क्या है आपका रिएक्शन, हमें कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें। बॉलीवुड से जुड़ी ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए देखते रहें first India filmy. चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।